नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel exam point by Hargovind में। और आज हम भारतीय संविधान का नवा लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हम भारतीय संविधान के भाग एक, जो कि संघ और उसके क्षेत्र के बारे में है, उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है कि भारत के संविधान में कुल पहला भाग जो है वो क्या कहता है? वो कहता है कि यूनियन और उसके एरिया, यानी उसका क्षेत्र कितना होगा, कैसा होगा, उसके बारे में ये बताता है, संघ एवं उसके क्षेत्र के बारे में। और भाग एक में जो अनुच्छेद दिए हैं वो हैं अनुच्छेद एक से चार, वेरी इंपॉर्टेंट हैं। एक से चार जो अनुच्छेद हैं वो किस भाग में हैं, तो ये पहला ही क्वेश्चन बन जाता है। ये भाग एक में जो हैं अनुच्छेद एक से चार तक के जो अनुच्छेद हैं वो भाग एक में हैं। उसके बाद अब एक एक करके हम इन, इन अनुच्छेद को डिस्कस करेंगे, जिससे कि हमें आसानी से ये समझ में आ जाए कि संघ एवं इसका क्षेत्र का मतलब क्या होता है। ठीक है, तो पहला अनुच्छेद क्या कहता है? अनुच्छेद पहला कहता है कि इंडिया यानी भारत राज्यों के समूह के बजाय राज्यों का संघ होगा, यानी ग्रुप ऑफ स्टेट की बजाय क्या होगा, यूनियन ऑफ स्टेट। यूनियन का मतलब है कि वह एक संघ होगा। और यहाँ पर आप वर्ड देख सकते हैं इंडिया यानी भारत, जिसको देखो आर्टिकल वन में एक्चुअली ये लिखा है India that is Bharat shall be union of state, यानी भारत राज्यों का ऐसा संघ होगा जिसमें राज्यों को भारत से यानी संघ से अलग होने की कोई भी परमिशन या कोई भी अनुमति नहीं होगी। कह सकते हैं कि अखंड भारत होगा। ठीक है, जिसको यूनियन कहते हैं। यूनियन का मतलब है कि किसी को भी सेपरेट होने का अधिकार नहीं होगा। और भारत के क्षेत्र को किन भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से होंगे वो? एक तो राज्य यानी जो स्टेट है हमारे, दूसरा संघ क्षेत्र यानी यूनियन टेरिटरी, और तीसरा ऐसे क्षेत्र जिन्हें भारत सरकार कभी भी अधिग्रहित कर सकती है, यानी भारत सरकार जो है किसी अन्य क्षेत्र को भी भारत में शामिल कर सकती है। ठीक है, तो ये तीसरा पॉइंट है इसका। अब हम आर्टिकल दो देख लेते हैं क्या है। आर्टिकल दो में क्या है? आर्टिकल दो में बताया गया है कि संसद नए राज्यों का निर्माण करने की शक्ति रखती है, और अनुच्छेद दो के द्वारा नए राज्यों का जो गठन किया जाता है ऐसे स्थान पर किया जाता है जो पहले से भारत में ना हो। जैसे आप एक मिनट एक एग्जाम्पल से समझ लीजिए कि मान लीजिए कोई नया राज्य, जैसे सिक्किम को भारत में जब शामिल किया गया था, ठीक है, तो पहले जब भारत आज़ाद हुआ था तब सिक्किम भारत में नहीं था, लेकिन जब सिक्किम को भारत में शामिल किया गया था तो किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल दो के तहत भारत में इसको शामिल किया गया था। ठीक है, इसी प्रकार गोवा को भी आर्टिकल दो के तहत ही भारत में शामिल किया गया था। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी किसी बाह्य क्षेत्र को भारत में शामिल करना होता है तो कौन से आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है? तो प्रयोग किया जाता है आर्टिकल दो, यानी अनुच्छेद दो का यूज़ करके हम किसी नए क्षेत्र को भारत में शामिल करते हैं। ठीक है, उसके बाद अगला आर्टिकल क्या है? आर्टिकल तीन ये कहता है कि राज्यों के नाम में परिवर्तन। देखिए इंपॉर्टेंट याद रखना आपको, नाम में परिवर्तन, उसकी सीमा में बदलाव, उसका क्षेत्रीय परिवर्तन जब भी करना होता है तो क्या किया जाता है? तब आर्टिकल तीन का प्रयोग किया जाता है। तो अब हमें एक डिफरेंस समझ में आ रहा होगा आर्टिकल दो और तीन में। देखिए, आर्टिकल दो कहता है कि नए राज्यों का निर्माण करने की शक्ति संसद के पास होगी, लेकिन कहाँ होगी? न्यू एरिया पर, ठीक है। जब भी कोई न्यू एरिया अधिकृत किया जाएगा तो आर्टिकल दो के तहत। और अनुच्छेद तीन क्या कहता है? जो पहले से मौजूद राज्य हैं, जैसे मान लीजिए जब उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश से जब उत्तराखंड बनाया गया था तो आर्टिकल तीन के प्रयोग किया गया था। आंध्र प्रदेश से जब तेलंगाना बनाया गया था तब आर्टिकल तीन का प्रयोग किया गया था। देखो, तीन आर्टिकल तीन का मतलब क्या होता है? आर्टिकल तीन का मतलब तो यही होता है ना कि जो जो राज्य पहले से मौजूद हैं उनमें से नए राज्यों का निर्माण करना या उनके कुछ एरिया को बदल कर दूसरे राज्य को देना, इस प्रकार के जो बदलाव किए जाते हैं वो आर्टिकल तीन के तहत किए जाते हैं, ठीक है। तो दो और तीन के बीच में कई बार डिफरेंस भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। तो आर्टिकल दो जो है नए न्यू ज़मीन पर, मतलब नई ज़मीन पर नए राज्य का निर्माण करता है, और अनुच्छेद तीन जो है भारत की ज़मीन जो पहले से मौजूद है भारत में, उस पर नए राज्य या नए नाम से किसी राज्य का निर्माण करता है, ठीक है। उसके बाद अनुच्छेद तीन के अनुसार देखो, अनुच्छेद तीन के लिए एक इम्पॉर्टेंट प्रोविज़न ये भी है कि जो भी अध्यादेश आएगा संसद में उसको राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी पर ही लाया जाएगा। जैसे अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बनाया गया और लद्दाख और जम्मू कश्मीर, तो ये काफ़ी चर्चा में रहा था। तो एक अध्यादेश संसद में प्रस्तुत किया गया था गृह मंत्री के द्वारा, तो उसमें क्या था, राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी थी, ठीक है। तो ये आप समझ में गए होंगे कि अनुच्छेद तीन के अनुसार क्या होता है, नए राज्यों का निर्माण किया जाता है, नामों में बदलाव किया जाता है, लेकिन राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी पर ही, ठीक है। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट प्रोविज़न ये भी होता है आर्टिकल तीन में कि जिन राज्यों का नाम बदला जाता है या जिनकी सीमा में परिवर्तन किया जाता है उनसे उनका मत जाना जाता है, ठीक है। लेकिन ये मत मानने के लिए जो केंद्र सरकार है या संसद है या राष्ट्रपति है वो वैध मतलब बाध्य नहीं, सॉरी बाध्य नहीं है। बाध्य का मतलब होता है कि ज़रूरी नहीं है कि वो संसद और राष्ट्रपति जो है वो उन राज्यों की सलाह को या उनके मत को स्वीकार करें, ठीक है। इस कहने का मतलब यह है कि संसद को किसी राज्य के नाम बदलने, सीमा बदलने में अपार शक्ति प्राप्त है, वह बदल सकती है बिना राज्य की सहमति के भी, ठीक है।
उसके बाद अनुच्छेद चार क्या कहता है? अनुच्छेद चार ये कहता है कि आर्टिकल दो और तीन में जो भी परिवर्तन किए जाएंगे, यानी अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन में जो भी परिवर्तन किए जाएंगे उनको अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो कि संविधान संशोधन से संबंधित है के तहत संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा, यानी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट नहीं माना जाएगा अगर आर्टिकल दो और आर्टिकल तीन में कोई बदलाव किया जाता है। आसान शब्दों में समझें तो जो भी आर्टिकल दो और आर्टिकल तीन के तहत जो परिवर्तन किए जाते हैं वह साधारण विधायी प्रक्रिया से किए जाते हैं और सामान्य बहुमत से उन्हें संसद में पारित होना होता है। ठीक है, इसके लिए कोई भी संशोधन, संविधान संशोधन की प्रक्रिया नहीं अपनाई जाती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो आज हमने ये डिस्कस किया कि संविधान के जो पहला भाग है उसमें क्या प्रोविज़न है और इसके क्या-क्या आर्टिकल जो थे एक से लेकर चार तक। अगले लेक्चर में हम मिलेंगे कुछ जो नए राज्यों के गठन किए गए थे और सभी कितने राज्यों को भारत में कैसे कैसे शामिल किया गया था, जैसे महाराष्ट्र और गुजरात को कब अलग किया गया था, दादरा नगर हवेली कब बनाए गए थे, या गोवा को कब भारत में शामिल किया गया था। इस प्रकार के जो प्रोविज़न है उनको हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो कि इसी चैप्टर का भाग है संघ एवं इसका क्षेत्र का। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्द ही पॉलिटी के सभी लेक्चर डिस्कस होने वाले हैं। Thank you, thank you for watching.